हाय दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसे डिश लेकर आई हूँ जो कि सभी उम्र के लोगों को काफ़ी पसंद आता है और ख़ासकर महिलाओं की अगर बात किया जाए तो उन्हें काफ़ी पसंद है। अच्छा, तो कहीं आप Pani puri की रेसिपी के बारे में तो नहीं सोच रहे हैं? अरे नहीं, मैं तो Aloo Tikki Chaat ki recipe के बारे में बात कर रही हूँ। मेरा नाम रूपम और आप सबका स्वागत करती हूँ MeriRasoyi में। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। आज मैं बनाने वाली हूँ Aloo Tikki Chaat ki recipe, जिसके लिए मैंने Chaat वाले जो पीले मटर होते हैं उसको मैंने
भिगो कर रखे थे चार पाँच घंटे। ये है बारीक कटे हुए टमाटर, प्याज, गाजर और हरी मिर्च। और इधर मैंने रख, मैं रखी हूँ उबले हुए आलू। ये तीन आलू मैंने उबाले हैं, इसमें कुछ आलू मैं टिक्की बनाऊंगी। और ये इधर बेकिंग पाउडर है जो मैं Chaat को उबालते समय डालूंगी। और ये है भुना हुआ जीरा है, उसको भी मैं उबालते समय डालूंगी। और ये है हमारा Chaat masala, ये हल्दी और ये नमक और ये पानी।
अब मैं सारे इंग्रेडिएंट को एक एक करके प्रेशर कुकर में डालूंगी। और, और ध्यान रहे, मैंने इसमें कोई भी तेल यूज़ नहीं की हूँ। मैं इसे हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए बनाई हूँ और इससे आपको टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और इससे फ़ायदा ये भी होगा कि अगर आपके घर में कोई मरीज़ है तो वो भी इस रेसिपी को खा सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। और इससे ये फ़ायदा है कि अगर आपके घर में कोई मरीज़ है तो वो बिना किसी दिक्कत के इस डिश का आनंद ले सकते हैं। अब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। एक चम्मच मैंने जीरा पाउडर ऐड की हूँ, एक चम्मच Chaat masala, स्वाद के अनुसार नमक, एक छोटी चम्मच हल्दी, half tablespoon baking powder, half tablespoon आमचूर पाउडर, ये ऑप्शनल है जो कि मैंने नहीं डाला है, आप चाहें तो इसे डाल सकते हैं। और लास्ट में एक गिलास पानी। अब प्रेशर कुकर को बंद करके इसमें सात से आठ सीटी मीडियम फ्लेम पे मैं लगाऊंगी।
आठ सीटी लग चुके हैं। अब मैं गैस को ऑफ़ कर दूँगी। जब तक प्रेशर कुकर का गैस रिलीज होता है तब तक हम टिक्की का प्रिपरेशन करते हैं। टिक्की बनाने के लिए मैंने इसमें बारीक कटी हुई गाजर, प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ता ऐड की हूँ और साथ में हाफ टेबल स्पून Chaat masala और स्वाद के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। और अब इन सबको अच्छी तरह से मैश कर लूँगी। और हाँ, हमने इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर भी ऐड की हूँ। ये लो जी, अब हमारे आलू टिक्की का चोखा तैयार हो गया है। हम टिक्की बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें अपने हाथों पे सरसों का ऑयल लगाना होगा, जिससे कि आलू हाथ में चिपके नहीं। ये हमारा टिक्की हो गया। अब इसमें अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर या चावल का आटा है तो आप इसे इसे लपेट दें इसमें, जिससे कि आपकी टिक्की कुरकुरी बनेगी। अब तवा को गैस पे चढ़ाएंगे हाई फ्लेम पे। तवा में हल्का सा ऑयल डालेंगे और टिक्की को उस पर पकाएंगे। और ध्यान रहे, गैस को हाई फ्लेम पे ही रखना है ताकि हमारी टिक्की कुरकुरी बनेगी और जो खाने में स्वादिष्ट लगेगी। ये लो जी, अब हमारा टिक्की बनके तैयार हो गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, बहुत ही सुंदर दिख रही है, कुरकुरी। मैं कुकर का ढक्कन जैसा कि देख रहे हैं खोल चुकी हूँ। ये देखिए हमारे मटर Chaat वाले कितने अच्छे से पक चुके हैं। अब, अब मैं इसमें अच्छी तरह से मैश करूँगी आलू को मटर के साथ अच्छी तरह से। उसके बाद हम मैं इसे में one fourth glass water add करूँगी और इसे मैं धीमी आंच पे गैस पे पकाऊंगी दो से तीन मिनट तक। अब हमारा Chaat बनके रेडी हो गया है। अब इसे सर्व करने के लिए मैंने बारीक कटी हुई धनिया, मूली, गाजर, प्याज और हरी मिर्च को रखी हूँ और साथ ही में ही और साथ में ही इधर मैंने दही रखी हूँ, भुना हुआ जीरा पाउडर, Chaat masala और नमक। अब मैं इसे प्लेट में सर्व करूँगी। अब ये लो जी, हमारा Chaat बनके रेडी हो गया है। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस दिख रहा है। आप लोग के मुंह में भी पानी आ रहा होगा, मेरे मुंह में तो बहुत पानी आ रहा है। मैं तो जा रही हूँ खाने के लिए। और आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा मेरा Chaat का रेसिपी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और मेरा वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।